तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ सिर्फ दो कच्चे आलू और एक कप सूजी से बनने वाले नाश्ते की रेसिपी। घर में रखे सिंपल सी चीज़ों से हम ये नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। बनाने में इतना आसान है कि जब भी आपका कुछ अलग खाने का मन करे या आप छोटी मोटी भूख में झटपट से ये बनाकर खा सकते हैं। ये नाश्ता घर में सबको बेहद ही पसंद आएगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ खुशी और Khushi Star Foods में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
ये नाश्ता बनाने के लिए मैंने मीडियम साइज़ के दो कच्चे आलू लिए हैं। आलू को छीलकर मैंने पानी में डाल दिया ताकि आलू काले ना हो। सबसे पहले आलू को हम ग्रेट कर लेंगे, तो मोटे वाले ग्रेटर की सहायता से आलू को ग्रेट कर लेना है। आलू के हमें लच्छे बनाने हैं। देखिए, आलू को मैंने ग्रेट कर लिया, आलू के लच्छे बन गए हैं। अब हम इनको पानी से धो लेंगे दो तीन बार, जिससे कि इनका पूरा स्टार्च निकल जाए और ये अच्छे से साफ़ हो जाएं। आलू के लच्छों को मैंने दो तीन बार धो लिया है, इनका पूरा स्टार्च निकल गया और ये अच्छे से साफ़ हो गए हैं। देखिए, अभी ना हम इनको पानी में ही रहने देंगे कुछ देर तक। और आइए अब आगे का प्रोसेस करते हैं। इधर गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल गरम करेंगे। ऑयल के गर्म होते ही आधा छोटा चम्मच जीरा डालें, दो पिंच हींग। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लें और जीरे को चटकने देंगे। दो हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई। मैंने यहाँ पे तीखी वाली हरी मिर्च ली है और तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें, जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उसके हिसाब से हरी मिर्च डाल लें। एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे ग्रेट करके। पाँच छः कड़ी पत्ते डालें बारीक काट के। कड़ी पत्ते से ना बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। कुछ सेकंड के लिए इनको भून लेना है। अब हम दो कप पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने मेजरिंग कप से दो कप पानी डाला है। आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई कटोरी या कप सेट कर लें, उसी के हिसाब से पानी डालें। दो कप पानी मैंने डाल लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो लाल मिर्च। ये मेरे पास हरी मिर्च थी, रखे रखे लाल हो गई तो इसी को काट कर मैंने डाल लिया। आप कुटी हुई लाल मिर्च डाल सकते हैं, आधा छोटा चम्मच इसमें। बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक डाल लें। आप बच्चों के लिए ये नाश्ता बना रहे हैं तो लाल मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। इनको मिलाएंगे अच्छे से और पानी में उबाल आने देंगे। पानी में उबाल आते ही हमने जो आलू ग्रेट करके रखे थे, आलू के लच्छे बनाए थे, वो डालेंगे। इनका सारा पानी निकाल दें और इनको अच्छे से निचोड़ कर इसमें मिक्स करेंगे। ये सारे आलू के लच्छे मैंने डाल लिए हैं। एक दो मिनट तक इनको पका लेना है, ये हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब हम इसमें एक कप सूजी डालेंगे। तो मैंने जिस कप से नापकर पानी लिया था उसी कप से नापकर एक कप सूजी डाल रही हूँ, यानी एक कप सूजी के लिए हमें दो कप पानी डालना है। सूजी आप बारीक वाली या मोटी वाली कैसे भी ले सकते हैं। एक हाथ से सूजी डालते रहे, दूसरे हाथ से मिक्स करते रहें ताकि कोई लम्स ना रहे।
कुछ ही देर में आप देखेंगे कि ये डो की फॉर्म में आ जाता है। दो तीन मिनट तक हम इसको पका लेंगे। यदि आपने सूजी और पानी का परफेक्ट रेशो रखा है तो ये कुछ ही देर में डो की फॉर्म में आ जाता है। और यदि आपने पानी ज़्यादा डाल दिया तो सूजी को थोड़ा ज़्यादा देर पकाना पड़ सकता है। ये देखिए, कुछ ही देर में ये डो की फॉर्म में आ गया है। दो तीन मिनट तक मैंने पका लिया। सूजी अच्छे से फूल गई है और ये मिश्रण ना कढ़ाई पे बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा। देखिए, गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसको ढककर ना हम पाँच चार मिनट के लिए रखेंगे। सूजी अच्छे से फूल जाएगी और ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा। ये देखिए, मिक्सचर को पाँच छः मिनट बाद कढ़ाई से निकाल कर मैंने अलग बर्तन में डाल लिया है। ये हल्का सा ठंडा हो गया और इसे हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना, इतना ठंडा करना है कि हम इसको आसानी से छू पाएँ। ये अभी हल्का सा गर्म है। इसके ऊपर एक चम्मच ऑयल लगाएंगे ताकि ये हमारे हाथों पर चिपके ना। और अब ना इसको नीड करते हुए हम एकदम स्मूथ कर लेंगे। स्मूथ डो लगा लेना है। तो ये देखिए, नीड करते हुए मैंने इसको एकदम स्मूथ कर लिया है। हमारे हाथों पर और बर्तन पर बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा। अब ना हम इसका नाश्ता बनाएंगे। तो आप किसी भी शेप में ये बना सकते हैं जो आपको आसान लगे। मैं यहाँ पे मेदू वड़े की शेप में बना रही हूँ इसको। तो थोड़ा सा मैंने ये डो लिया, पहले गोल टिकिया की शेप में बना लेंगे। ये गोल टिकिया बन गई और अब इसके बीच में ना उंगली से होल कर देंगे। ये देखिए, ऐसे होल कर देना है तो ये मेदू वड़े की शेप में बन गया। ऐसे ही हम थोड़ा सा डो लेंगे, गोल टिकिया बनाएंगे पहले और फिर बीच में उंगली से होल कर देंगे। तो ऐसे ये सारे मेदू वड़े की शेप में मैं बनाकर रख लेती हूँ। देखिए, ये सारे मैंने बना लिए हैं और आइए आप इनको तल लेते हैं। तलने के लिए मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए। ये देखिए, चेक कर लेते हैं, तेल अच्छा गर्म है। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और अच्छे गर्म तेल में ही हम इनको तलने के लिए छोड़ेंगे। एक एक करके ये मेदू वड़े तेल में छोड़ें। इनको तेल में छोड़ने का एकदम आसान तरीका मैं आपको बताती हूँ। आप एक झारा लें, तेल में डुबो लेंगे। झारे के ऊपर हम ये मेदू वड़ा रखेंगे और इसको तेल में आसानी से छोड़ पाएंगे। ऐसे आप ये मेदू वड़े तेल में छोड़ेंगे ना तो तेल उछटने का भी डर नहीं रहेगा और आपका हाथ भी दूर रहेगा। तो ऐसे सारे मेदू वड़े तेल में छोड़ लें और इनको उलटते पलटते अच्छा सा कलर आने तक हम इनको तल लेंगे। ये अच्छे क्रिस्पी हो जाते हैं। बस एक बात का ज़रूर ध्यान रखें कि इनको हल्के गर्म तेल में बिल्कुल भी तलने के लिए नहीं छोड़ना, नहीं तो ये तेल ज़्यादा सोख लेते हैं। देखिए, इन पे अच्छा सा कलर आ गया है, ये अच्छे क्रिस्पी हो गए, हम इनको निकाल लेंगे। ऐसे ही सारे मेदू वड़े बचे हुए हैं, उनको भी हम तल लेंगे। तो यदि फ्रेंड्स आप भी मेदू वड़े खाने के शौकीन हैं, आप मेदू वड़े बनाने चाहते हैं आपसे सही नहीं बनते क्योंकि उसमें दाल को भिगोना पड़ता है, तो आप ये इंस्टेंट मेदू वड़े बनाकर खा सकते हैं। आपने देखा बनाना कितना आसान है, सिर्फ दो कच्चे आलू और एक कप सूजी से हमने ये बनाकर तैयार किए हैं। ये भी देखिए अच्छे से क्रिस्पी हो गए, इनको निकाल लेते हैं। और ये लीजिए गर्मा गर्म ये हमारा नाश्ता खाने के लिए तैयार है। आप हरे धनिए की चटनी, नारियल की चटनी या टमाटो सॉस के साथ इनको सर्व करें, यहाँ तक कि आप इनको सांभर के साथ भी खा सकते हैं। बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही tasty बनते हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आपका कुछ अलग खाने का मन करें तो घर में रखी सिंपल सी चीज़ों से ये नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। आपने देखा बनाना कितना आसान है, तो आप भी ये नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। रेसिपी ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.